अगर आपको अपनी लाइफ बदलनी है, तो इसका आसान सा रास्ता है कि पहले आपको खुद को बदलना होगा। हम लोग करते क्या हैं? हम हमेशा बाहरी चीजों को बदलने की सोचते हैं. हम बहाने धुनते हैं. अपने किसी काम में फैल होने पर दूसरे व्यक्ति को दोश देते हैं. ऐसा करने पर हम खुद के पेर पर ही कुलाडी मारते हैं. जब तक हम बाहरी चीजों को छोड़ कर भी नहीं बदल सकती। आपकी लाइफ अपी जिस भी कंडिशन पर है वह आपकी सोच के कारण है। यह आपकी सोच ही है जो किसी चीज को सही तो किसी चीज को गलत बताती है। सोच में अगर फर्क आ जाए तो काफी चीजें अपने आप बदली हुई नजर आएंगी। आपके साथ दिन भर में कुछ भी होता है। उस कंडिशन में आपके पास हमेशा दो अप्शन होते हैं। एक पॉजिटिव साइट और दूसरा निगेटिव साइट। सो आप हमेशा पॉजिटिव चीजों पर ही ध्यान रखें। आपके साथ कोई घट ना घटी तो आप उस कंडिशन को किस प्रकार से देखते हैं। यह हमारा नजरिया तै करता है। अगर आपका नजरिया सही होगा तो आप उस कंडिशन में सही चीजों को देखोगे। और अगर नजरिय सही नहीं है तो आप उस कंडिशन में उसके नेगेटिव इंपक्ट को देखोगे। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि आपका एटिट्यूड सही रहे। वाई हर कंडिशन में सही चीजों को देखे। जैसे आप कोई जॉब करते हो और वाई जॉब आपसे छीन ली गई। तो आप उस कंडिशन में उदास होकर मत बेटिए भलकि सही नजरिये से देखिए कि शायद कोई अच्छी जॉब आपका इंतिजार कर रही हो। कई बार आप कोई काम करते हैं और उस काम में कई बार आप फैल हो जाते हैं इससे हार ना मान ली। आप अपने एफट पर ध् का तरीका गलत हो सकता है। ऐसे मौकों पर जब पर आपको एक तरीके से एफट लगाने पर रिजल्ट आपके मन मताबिक नहीं आता तो आप अपने काम को करने के तरीके को बदल देना चाहिए और तब तक बदले जब तक काम पूरी तरह से सफलना हो जाए। दोस्तों ला जब हम खुद का सेल्फ इंप्रूब्मेंट करते हैं तब हम पहले से बहतर बनते जाते हैं। अपनी कमियों वा कमजोरियों की और हामेशा ध्यान दे और कोशिश करें कि इन्हें जल्दी से जल्दी दूर किया जाए। जब आप अपनी कमियों को दूर करने लग जाओगे तो आपकी लाइफ बदलने लग जाएगी। आप खुद में देखोगे कि आपकी परसनेल्टी डेबलप हो रही है। साथ में नई वा गुड हैबिट्स को भी अपनी लाइफ के साथ कनेक्ट करते रहें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं कल सुबह ठीक छे बजे। कब तक के लिए इस्टे पॉजिटिव आलवेज मोटिवेटेड।